निगम में 200 करोड़ का घोटाला लगातार पिछले 1 सालों से चल रहा है। मामले की जांच चल रही है, लेकिन अभी तक इस मामले में सिर्फ मुंह में, अ, ऊंट के मुंह में जीरे की बात करी जाए वो कहावत साबित होती, क्योंकि अभी तक इस मामले में सिर्फ जो है वो 4 लोगों को पुलिस ने, अ, उनके ऊपर जांच कार्रवाई की गई है, उनको सस्पेंड किया गया और वो भी जो है वो डेली उसके, अ, ठेकेदार कॉन्ट्रैक्ट बेस के अंदर जो वो कार्यकर्ता थे, लेकिन जो मेन बड़े जिसे कहते हैं अधिकारी वो इस पूरे मामले में अभी तक, अ, जो है वो कुछ भी उनके खिलाफ नहीं हुआ है। इसी को लेकर के हमारे साथ आज RTI कार्यकर्ता वरुण श्योकंद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करी है। क्या कुछ पूरा मामला है, क्या नया खुलासा करने जा रहे हैं, इन्हीं से जानते हैं। क्या आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करी है, क्या मोटिव है वरुण भाई?
वैसे देखो, औचित्य ये है, हम एक साल से करीबन से देख रहे हैं, सुन रहे हैं कि कोई सतवीर नाम का contractor with an access hand in gloves with some officials 200 crore रुपए का गबन हुआ है। अभी तक जो पता लगा है, पहले 33 करोड़ का सामने आया था, हमारे पार्षद साहब लेके आए थे, 3 पार्षद हैं, अग्रवाल साहब, दीपक और एक और मेरे ख्याल से डोंट नो, नाम याद नहीं मुझे। वो 33 करोड़ का ना होके वो 200 करोड़ पे जा चुका है। और उसके बाद अलग-अलग जांच एजेंसियां आ रही हैं, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हो रही। इसमें first impression report, first impression report ही तो होती है एफआईआर। सबसे पहले तो एफआईआर बने इसमें, उसके बाद उसको लिया जाए अंडर में और उससे पूछा जाए, वो कोई वाइचर फूक रहे, कोई फाइलें फूक रही है, मतलब ये मजाक चल रहा है क्या, हो क्या रहा है ये हमारे। आपको मैंने आज एक एक बताया, 28/10/2018 से लेकर 28/11/2018 के बीच में 35 करोड़ के काम एक ही ठेकेदार को दिए गए और एक महीने के अंदर पेमेंट भी हो गई। और उसमें है क्या, 5-5 लाख के काम एनहांसमेंट किए गए हैं। एक भी काम ऐसा नहीं है जो डायरेक्ट टेंडरिंग से हो कि 2 करोड़ का काम दे दिया हो। सारे कोई 5 लाख का, कोई 4 लाख का, कोई 3 लाख का, उसको 2-2 करोड़ कई कई बार एनहांसमेंट करके 2-2 करोड़ का किया गया है। और मैं गारंटी दे रहा हूँ, बड़े ऑफिशियल्स के बिना ये काम नहीं हो सकता, बड़े अधिकारियों के नहीं हो सकता।
बिल्कुल, लगातार जिस तरीके से कहीं ना कहीं जो है डीसी साहब इस समय एक्शन में थे, लेकिन वो भी अब एक तरीके से ट्रेनिंग पीरियड पे भेज दिए गए और उनका कार्यकाल जो है वो अब 1 महीने बाद शुरू होगा। तो किस तरीके से देखते हैं इस, अ, ट्रेनिंग पीरियड को भी?
देखिए, ट्रेनिंग पीरियड को तो अब हो सकता है कि ऐसा कुछ हो, लेकिन ये मैं कह रहा हूँ पॉलिटिकल जो हमारा संविधान है वो इन सबसे टैकल करने के लिए मजबूत है। तो अगर कोई इंटरफेरेंस ना हो, पॉलिटिकल इंटरफेरेंस भी अगर थोड़ी बहुत हो तो वो भी ना हो, या ऑफिशियल्स को कुछ अगर ऐसा है, पहले सबसे पहले भाई साहब जिनके भी ऑफिशियल्स के नाम आए हैं, they should be suspended at immediate effect, तभी कार्रवाई हो सकती है। इंक्वायरी का मतलब ये होता है आप ऑफिसर वही बैठे हुए हैं, आप उनसे इंक्वायरी कर रहे हो, फाइल तो मैनिपुलेट करेंगे, मेरे पास बड़ी मैं फाइल दे दूंगा अपनी, मैं उठा के भागूंगा उसे। तो इस तरह की जो चीजें हैं आज की डेट में भी, अगर ये गंभीर नहीं है, कोई भी इंक्वायरी टीम आज की डेट में जो इंक्वायरी कर रही है वो बिल्कुल भी गंभीर नहीं है, क्योंकि ये फर्स्ट स्टेप होता है आप इंक्वायरी का, आप पढ़ सकते हैं कहीं भी, सबसे पहले सस्पेंशन ऑफ that official.
लेकिन ये ठेकेदार जो है वो अब राजनीति में हाथ आजमाने की तैयारी कर रहा है, अपने गांव से जो है वो जिला पार्षद की तैयारी कर रहा है, वहीं नागालैंड में इसका धड़ल्ले से काम चल रहा है। तो क्या कहीं ना कहीं पुलिस बिल्कुल
देखिए भाई साहब, आखिरी रास्ता रहता देश छोड़ना। वही मैं कह रहा हूँ आपको, हमारा संविधान परिपक्व है और इस लेवल के काम ऐसा नहीं है कि पहले नहीं हुए। कलमाड़ी और भी अंदर गए थे, कॉमनवेल्थ गेम्स वाले भी अंदर गए थे, तो ऐसा नहीं है। एक बार को तो सर झटका लगना ही चाहिए और रिकवरी भी होनी चाहिए। ये हमारी, हमारा पैसा है, हम टैक्स का पैसा, हमारे बिजली के बिल बढ़ा दिए फिर बांट दो आप पूरी रेवड़ियों की तरह, आप लगा तो रहे ही नहीं है। कहने को 200 करोड़ रुपए लगा दिए। मनोहर लाल जी क्या कहते होंगे संसद में खड़े होकर कि जी उसको नहीं, विधानसभा में खड़े होकर कि भाई हमने तो एक 200 करोड़ रुपए लगा दिए। कहाँ है 200 करोड़ भाई? 200 करोड़ तो खा के नहीं चाहिए। तो मनोहर लाल जी से मेरी यही रिक्वेस्ट है कि सर प्लीज़ आप इसको खुद अपने हाथ में लो, काम को इंक्वायरी के डे टू डे बेसिस पे मॉनिटरिंग करें और सबसे पहले मुकदमा दर्ज करें इनके खिलाफ और सस्पेंड करें सभी अधिकारियों के इमीडिएट इफेक्ट पे, क्योंकि वो इस इंक्वायरी को इफेक्ट कर रहे हैं। मैं कह रहा हूं हो सकता है नहीं होना कोई दोष, let it be, suspension is not a punishment. Court ने भी कहा है 2 महीने सस्पेंड होने के बाद तो दोबारा बहाल हो जाना, क्या दिक्कत आ रही है?
कहीं ऐसे तो नहीं लगता 200 करोड़ की बंदरबाट हो गई और जिसके बाद ये मामला लटक रहा है?
कब तक लटकेगा भाई साहब? अब आप, मैं अकेला हूं, अब मैं अकेला नहीं था, पहले दीपक भाई थे, वो थे, अब आप सब हो गए, सबको पेपर दे दिए। कल हम घर घर बंटवा देंगे पेपर, हमने पहले ही बंटवाए हैं।
तो बिल्कुल ये RTI एक्सपर्ट वरुण श्योकंद हैं, इन्होंने साफ तौर से कहा कि जिस तरीके से भी हो इस पूरे मामले की जांच, अ, बिल्कुल तथ्यों के आधार पर होनी चाहिए और जो भी दोषी हैं इस पूरे मामले में, यानी कि जो सतबीर का नाम बताया जा रहा है, जिस ठेकेदार ने इस पूरे मामले में ठेका लिया था और जिसके अ, अकाउंट में जो है ये पूरी पैसा गया था, उसके खिलाफ उचित कार्रवाई होनी चाहिए। नहीं तो फिर इनका अगला कदम, जिस तरीके से उन्होंने बताया कि तमाम वो दस्तावेज ये घर घर जा कर के बंटवाएंगे, जिससे कि आम जनता के जहन में भी इस पूरे घोटाले की जो है वो बारीकियां समझ में आ सकें। Faridabad से अनिल राठी, पंजाब।